बिहार बूट में क्या स्कूल जाना जोड़ी हो गया है? क्या है 75% उपस्थिती का नियम जो बिहार बिजाले परिच्छा समिती ने यहाँ पे लागू किया है? क्या अगर 75% अस्कूल में अटेंडनेस मेंटेन नहीं होगा? तो क्या बिहार बूट के परिच्छाती इंटर य जा रहा है क्या उसमें सामिल नहीं हो पाएंगे तो पूरी जनकारी यहां पे देखेंगे कि अस्कूल कोलेज जाना जोरी है अथवा नहीं है इस नियम का क्या माइन है क्या 75% उपस्तिती का पूरा नियम क्या है पूरे डिटेल में जानेंगे तो पूरी वीडियो धियान से देखेंगा और अपने दोस्तों के साथ सेयर कर देजाए क्योंकि बिहार बोर्ड ने ओफिसली यह नोटीस जारी किया है जो कि मैं आपको यहां पर बताने जा रहा हूं तो फटा पर शेयर कर देजिए और चैनल पर पहली वारे तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि बिहार ब अपस्तिती निउन्तम 75 पर सेंट रही है वाग्या जाच में पाए गया है कि कुछी हा स्कूल कालेज ऐसे हैं जहां बिध्यार्थी की Tag 65% उपस्तिती दर्ज है लेकिन बाकि सभी सब्सक्राइब क्राइब पॉस्तिती दर्ज नहीं हो पा रही है कि सभवहाविक सी ठीक है बिल्कुल डिटेल में यहां पर समझेंगे उसके बाद बोला गया है कि राज के सभी जीला को या जो भी स्कूल कॉलेज हैं सभी को निर्देश दिया गया है कि अगर वो मैट्रिक या इंटर प्रिच्छा में सामिल होने के लिए बिद्यार्थियों को नियुंतन पर 75 परसेंट की उपस्तिती को निवार किया गया है साथी राज के माध्यमिक एवं उच्छ माध्यमिक विद्यालों के विद्यार्थियों के लिए राज सरकार की विभीन लावुक आधारित योजनाओं का लाव लेने हैं भी 75 परसेंट उपस्तिती होना चाहिए यानि बोला होग चया में तो 75 परसेंट उपस्तिती चाहिए ही चाहिए साथ ही साथ आगे जो स्कोलर्वसिप होगा ऊसमें य पंश्यत्र प्रसेंट उपस्तिती होगा तो ही आपको चात्रवित्तीक ए ऐसीं के बाद की चीज़ है ना अतस अभी विद्यार्थी अईवाबक सिच्छे के वं सिच्छन संस्थान को सुचित किया आता है कि वो 9 से लेकर 9, 10, 11, 12 के लिए जितने भी स्कूल कॉलेज है ठीक है आपको बता दे सिच्छन सुरू करने के दिन से उसी महीने से पहले महीने की ता अइक चीज़ आता है कि समीती दोरा ऑइवाजीत माधिमिक मैट्रिक या में इंटर की परिछा में 2 से परिच्छा एंगे जिनकी उपस्थिती आये ओजित कच्छा में सिच्छन करने के दिन से उस महीने से पहले महीने की तारिक तक जिसमें स्कूल बोर्ड की प्रिच्छा शुरू होती यानि कि जिस महीने में आपके स्कूल वोड की परिच्छा सुरू होगी उस महीने की पहली तारी तक अटेंडेंस काउंट किया जाएगा शुरू से लेकर अब तक उसमें 75% उपस्थिति होना चाहिए अब देखिए इस नियम की अगर बात की जाए तो यह नियम सुरू करे तो ही 75% उपस्थिति का टेंडेंस जो है वो यहाँ पे नहीं हो पाएगा तो अगर यह नियम लाना था तो शुरू आत में एडमिशन के टाइम ही लाना था अब परिच्छा में 5 से 6 महीना बचा हुआ है ऐसे में एक साल का टेंडेंस 75% पूरा होना कर दोता हो आशन की का टूरू कोंले और तो शुरू यह फिर पासिंग उनियम एक समर्थ और यह दो आपको सब्ताह में तीन दीन दो दीन जो है शुरुवात में आपको जाना है कि अभी नियम जो है लागू किया है उसके बाद जो है आपको अपनी प्रिंसपल के पास एक अप्लिकेशन देना होगा कि मेरा 90 किलिमीटर है 80 किलिमीटर है 40 किलिमीटर है या बाहर पढ़ाई कर बेना सोचे समझे बिना आवहलना करते हैं बिना किसी अप्लिकेशन की कॉलेज नहीं जाते हैं उसका अपने स्कूल कलेज बिजिट करें अभी फिलहाल 2-3 दिन सब्ताह में जरूर जाए आगे जो नियम होगा स्कूल कलेज खुद आपको यहां पे बता दिया जाएगा और इस चैनल पे अब डेट में लगातार दे दी जाएगी देखिए बिहारवोड की अब डेट लागू की गई है सभी स्कूल कॉलेज के लिए ठीके तो 75% उपस्तिती रहेगा तो ही आपका admit card आएगा ये नियम कहता है लेकिन सचाई जाने तो सचाई की अगर देखा जाए तो स्कूल कॉलेज में अभी जो है attendance बढ़ गया नियम आने के बाद लेकिन पहले से ऐसा कोई attendance मेंटेन नहीं हो रहा था तो अब जो नियम कहता है कि जब से ये नियम आया है उस समय से अगर count किया जाएगा अभी college जाते हैं तो बहुत अच्छा है लेकिन अगर सुरुआत से count किया जाता है और बहुत से चात्र नहीं जा रहा है तो ऐसे में दिक्कत हो सकता है तो आप लोग अस्कूल कॉलेज जरू से अभी फिलहाल जाना सुरू कर दें ठीक है क्योंकि अभी जो है वो आपका center exam होने जा रहा है तो center exam में ही कहीं आप ना फस जाएं इसलिए अगर आप safe side में रहना चाहते हैं रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आप school college अभी से जाना सुरू कर दें बांकि आपकी मर्जी है जैसा आपको बताया गया जो बिहार बोड का नियम है बहुत नियम यही कहता है बहुत सरे चाहत इस्टेंशन में भी है कि सर एक्जाम है center exam का आगे exam होने वाला है center exam का October में और अभी तक कुछ तयारी नहीं है ना syllabus मेरा पुरा हुआ है और final exam भी फरवरी में है अभी तक कुछ नहीं पढ़ें तो क्या अभी से परकर आज से परकर क्या हम अच्छा performance कर सकते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं आज से भी जिस दिन आप video देख रहे हैं उस दिन से भी आप अच्छा करके आप 80-90% ला सकते हैं इसके लिए आपको वही चीज पढ़ना है जो exam में आएगा फाल्तू की चीजे नहीं पढ़नी है चात फाल्तू की चीजे पढ़ने लगते हैं तो इसके लिए एक आपको total seat दिया जा रहा है question answer के साथ जिससे बाहर आपके exam में कोई भी class होगी तो उसमें भी हिस्सा बनिएगा और यहां पर जो assignment दिया जा रहा है जिससे बाहर exam में एक भी नहीं पूछेगा उसे ले लिजी और exam में जाके तहलका मचा देजिए ठीक है देखिए उससे कैसे लेना है वो ध्यान से देख लीजिए आपको यहां पर जो question answer के साथ PDF दिये जा रहे हैं उससे सारी question आपकी exam में आएंगे उससे बाहर कुछ नहीं आएगा ठीक है तो सिर्फ इसे पढ़ना है और exam में जाके तहलका मचा देना है चाहिए आप arts के student है science के student है या commerce के student है सभी के लिए आपका subject material के साथ उपलवध है हिंदी और लिक्स medium दोनों में देखे अगर आप 3 बिसे लेते हैं जैसे कि science का 3 बिसे हो या arts का हो या commerce का हो तो 1000 रुपे में आपको मिल जाता है ठीक है वहीं physics chemistry bio का भी वही है लेकिन अगर आप और subject लेते हैं तो 1300 में मिलता है और Hindi English लेते हैं तो 400 में मिलता है लेकिन कोई एक subject लेते हैं जैसे physics लेते है सिफ chemistry लेते हैं तो आपको चार सुरिपे लगते हैं इसे लेने के लिए करना क्या है तो आपको PDF लेने के लिए इस दिये गए नंबर पे फोन पी या Google पे इसे payment करके उसका स्क्रीन और WhatsApp नंबर पे भेज़ देना है इसी WhatsApp नंबर पे और तुरंत जो है वह आपका PDF जो है वह अब हिस दिया जाएगा पेमेंट के तुरंत बाद